हेलो दोस्तों, intelecto.in के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। और पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात करी थी किसके बारे में, अपठित गद्यांश के बारे में। और क्या बात की थी कि अपठित गद्यांश होता क्या है और उत्तर लेखन के दौरान हमें कौन सी विशेष बातों का ख्याल रखना होता है, ठीक है। और आज की इस वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे वो करेंगे शीर्षक चयन को लेके। आपको पता है कि समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा में हिंदी एवं आलेखन के प्रश्न पत्र में अपठित गद्यांश से जो एक प्रश्न पूछा जाता है वो होता है शीर्षक चयन, और वो होता है तीन नंबर का, ठीक है। तो आज हम लोग इसी प्रश्न पत्र, इसी प्रश्न के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे किसी अपठित गद्यांश के शीर्षक का चयन हम लोग करें, ठीक है। तो सबसे पहले तो उसकी प्रक्रिया को समझने से पहले हम लोग समझेंगे कि आखिर शीर्षक होता क्या है, ठीक है। पहले हम लोग समझ तो लें कि आखिर होता क्या है, फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कैसे किसी अपठित गद्यांश के शीर्षक का चयन करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले समझते हैं कि शीर्षक क्या होता है। देखिए, शीर्षक दो शब्दों से मिलकर बना होता है। शीर्षक मिलकर बना होता है शीर्ष धन अक, ठीक है। यहाँ पर जो मूल शब्द है वो है शीर्ष, और अक यहाँ पर जो है वो क्या है, प्रत्यय। अब शीर्ष का मतलब क्या होता है? शीर्ष का मतलब होता है कि जो सबसे ऊपर रहकर किसी चीज़ का प्रतिनिधित्व करे, ठीक है। जैसे कि मैं आपसे कहूँ किसी पार्टी का शीर्ष नेता, तो वो शीर्ष नेता मतलब क्या होगा कि वो उस पार्टी का प्रतिनिधित्व करता होगा। या मैं कहूँ कि किसी सेना का शीर्ष कमांडर, तो क्या होगा, वो सेना का शीर्ष अधिकारी होगा और सेना का प्रतिनिधित्व करने वाला होगा, ठीक है। तो शीर्ष का मतलब होता है जो ऊपर रहकर किसी भी चीज का प्रतिनिधित्व करे, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें अपठित गद्यांश के संदर्भ में, तो जो शीर्षक होता है वो गद्यांश के भाव और विचारों का प्रतिनिधित्व करने वाला होता है, ठीक है। अब अगर हम इसको एक परिभाषा के रूप में समझें तो शीर्षक एक ऐसा शब्द, ठीक है, या फिर शब्द समूह है जो गद्यांश के भाव और विचारों का प्रतिनिधित्व करता हो, उसका प्रकटन करता हो, उसको प्रदर्शित करता हो, ठीक है। अब हम लोग इसमें कुछ चीज़ें और जोड़ते हैं जो आपके परीक्षा के लिहाज से बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
कि शीर्षक वह सटीक, सारगर्भित, संक्षिप्त और प्रासंगिक वह शब्द होता है। प्रासंगिक किससे? गद्यांश से, गद्यांश के भाव और विचारों से। तो शीर्षक वह सटीक, सारगर्भित, संक्षिप्त और प्रासंगिक वह शब्द होता है जो गद्यांश के भाव और विचारों का प्रतिनिधित्व करता हो, प्रकटन करता हो और प्रदर्शित करता हो। ठीक है, तो ये आप लोगों ने समझा कि शीर्षक होता क्या है। ठीक है, अब आप लोगों ने जब समझ लिया कि शीर्षक क्या होता है, अब जो अगली बात आती है कि आखिर शीर्षक को कितने शब्दों में लिखा जा सकता है। तो मैं आपको बताऊँ कि शीर्षक आप जितने कम शब्दों में लिखेंगे उतना बेहतर होगा। शीर्षक के लिए मैंने तभी परिभाषा में चार शब्द इसीलिए जोड़े थे, सटीक, सारगर्भित, संक्षिप्त और प्रासंगिक। तो आप अपने शीर्षक को जितना कम शब्दों में लिखेंगे वो उतना ज़्यादा प्रभावी होगा। ठीक है, और अगर यहाँ पर शब्द संख्या की बात की जाए शीर्षक के लिए तो वो हो सकती है या तो आप एक शब्द में लिख दें, ठीक है, या एक से पाँच शब्द, अधिकतम पाँच, इससे ज़्यादा शीर्षक की जो प्रभाव होगा वो कम हो जाएगा अगर आप शीर्षक को बहुत ज़्यादा लंबा खींचेंगे। तो एक से पाँच शब्द, पाँच शब्द अधिकतम है किसी शीर्षक को प्रदर्शित करने के लिए या किसी शीर्षक को लिखने के लिए। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कि शीर्षक के शब्द सीमा की। अब अगली बात ये आती है कि अगर मान के चलिए किसी गद्यांश के एक से अधिक शीर्षक निकल कर आ रहे हों तो क्या करें। ऐसा भी तो हो सकता है कि आप कोई गद्यांश पढ़ें और उसमें क्या हो कि आप जब शीर्षक चयन करने चलें तो आपको लगे कि अरे इसमें तो ये भी शीर्षक हो सकता है, ये भी शीर्षक हो सकता है। तो मुद्दा अब ये है कि आखिर जब आप ऐसी स्थिति में पढ़ें तो वहाँ पर यानी कि एग्जाम हॉल में क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर आप शीर्षक को ऐसे भी लिख सकते हैं, मान के चलिए मैं कुछ शीर्षक यहाँ पर लिखूं कि आपको जैसे मान के चलिए एक शीर्षक अपठित गद्यांश पढ़ने के बाद मिला शिक्षा का महत्व, ठीक है, और आपको लग रहा है कि इस गद्यांश का शीर्षक शिक्षा का दायित्व भी हो सकता है, तो आप इसको ऐसे करके लिख सकते हैं, अथवा शिक्षा का दायित्व।
तो अगर दो शीर्षक आपको मिलते हैं तो आप अपनी उत्तर पुस्तिका में अथवा करके दोनों शीर्षक को लिख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक पर्सनल सलाह यही देना चाहता हूँ कि आप वहाँ पर सिर्फ एक शीर्षक को लिख के आएँ, क्योंकि बहुत बार ऐसा होगा, हो सकता है कि एग्जामिनर आपके ऊपर वाले शीर्षक को ही चेक करे और नीचे वाले को कंसीडर ना करे, ये भी हो सकता है, ठीक है। या क्या हो सकता है कि मान के चलिए ऐसी स्थिति में आपने आपका जो शीर्षक चयन हो ये ज़्यादा बेहतर हो और ये कम बेहतर हो, लेकिन वो तो इसको कंसीडर ही नहीं करेगा और अपना जो मूल्यांकन करेगा वो इसके आधार पर कर देगा, तो आपको नंबर कम मिलेगा। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ, ये मेरी पर्सनल सलाह है, वैसे चाहें तो आप अथवा करके लिख सकते हैं, लेकिन मेरी पर्सनल सलाह यही है कि आप वहाँ पर एक शीर्षक जो सबसे सटीक हो, ठीक है, आप दो तीन शीर्षक चुन लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपने दो तीन शीर्षक बड़े आराम से चुन लिए, लेकिन आप अपने अब पूर्व ज्ञान के आधार पर सोचिए कि इन तीनों में से या फिर इन दोनों में से क्या बेस्ट होगा अपठित गद्यांश के अनुसार। तो आप जो इनमें से सटीक लगे उसको लिख कर आइए और अथवा करके मत लिखिए, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि एग्जामिनर इसको ही कंसीडर कर सक-, करता है और ऐसे मामले में आप एग्जामिनर के ऊपर भी कोई सवाल नहीं उठा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि एक से अधिक अगर शीर्षक मिलते हैं तो क्या करना चाहिए, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन है वो आपके दिमाग में ये उठ सकता है कि इसको कॉपी पर कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो जो आपकी मुख्य परीक्षा में कॉपी मिलती है वो कुछ ऐसे मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर तो आप अपना प्रश्न संख्या डालेंगे और यहाँ पर ऊपर हेडिंग डाल देंगे शीर्षक, ठीक है, शीर्षक या फिर शीर्षक चयन। फिर आप यहाँ पर अपना शीर्षक लिखेंगे। मान के चलिए आपने लिखा शिक्षा का महत्व, ऐसे करके आप लिखेंगे, इसको इन्वर्टेड कॉमा में आप ऐसे करके लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पर सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगाना है, डबल इन्वर्टेड कॉमा का प्रयोग आप नहीं करेंगे क्योंकि वो किसके लिए होता है, वो किसी कथन को लिखने के लिए होता है और यहाँ पर ये कोई कथन नहीं है, ये शीर्षक चयन है, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसको लिख सकते हैं। हेडिंग आप ब्लैक पेन से डालेंगे, ठीक है, हेडिंग आप काले पेन से डाल सकते हैं और जो ये आप करें ये आप नीले पेन से लिख दें, तो ये देखने में काफ़ी आकर्षक लगेगा। और मुख्य परीक्षा के लिए एक बात आपको हमेशा याद रखनी है कि आपको अपने उत्तर को सही तो लिखना ही है, ठीक है, लेकिन उसको सही तरीके से भी कॉपी में प्रदर्शित करना है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आपने सही चीज़ को वहाँ गलत तरीके से लिखा गलत तरीके से मतलब कॉपी में आपने गलत तरीके से लिखा, कहीं का कुछ लिख दिया और भले ही आपका उत्तर कितना भी सही बना रहे, आपके नंबर कटेंगे। तो ये बात आपको ध्यान रखना है कि उत्तर को सही लिखने के साथ कॉपी में भी सही तरीके से प्रदर्शित करना है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि उत्तर पुस्तिका में शीर्षक चयन को कैसे लिखें। तो अभी तक आपने देखा कि शीर्षक क्या होता है, ठीक है, उसकी परिभाषा को देखा, एक से अधिक शीर्षक हो तब क्या करें, और आपने एक चीज़ और देखी कि क्या देखा था आपने, मैं भूल रहा हूँ, हाँ, कि इसको उत्तर पुस्तिका में कैसे लिखें। तो ये सारी चीज़ें, और आपने देखा शीर्षक के शब्द समूह, ए, सॉरी, शब्द सीमा कितनी होनी चाहिए, ये भी आपने देखा। तो ये कुछ ऐसी बातें थीं जो आपको शीर्षक चयन करने से पहले पता होनी चाहिए। तो मैंने वो आपको सारी बातें बता दी हैं, इनको आप बहुत ही बेहतर तरीके से फॉलो कीजिए, आपको परीक्षा में बहुत ज़्यादा काम आएंगे। क्योंकि जब आप मुख्य परीक्षा में बैठते हैं तो वहाँ पर टिक मार्क वाला सिस्टम नहीं होता कि आप आंख बंद करके किसी पर भी टिक करके चले आएंगे। जब वास्तविक रूप में आपके सामने कॉपी आती है तब आप सोचते हैं कि अरे ये तो मैंने देखा ही नहीं, इसके बारे में कभी सोचा ही नहीं कि कैसे किया। तो ये सारी वो बातें थीं जो आपको पहले से पता होनी चाहिए कि आपको कैसे प्रश्न को अपने हैंडल करना है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कि शीर्षक चयन का क्या तरीका है, ठीक है, कौन से वो स्टेप हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए और कौन सी वो प्रक्रिया है जो हमें फॉलो करनी चाहिए एक बेहतर शीर्षक को चुनने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको अपना जो अपठित गद्यांश दे रखा है वो बहुत ही बेहतर तरीके से पढ़ना है और उसके भाव और विचारों को समझना है, लेखक का दृष्टिकोण समझना है, लेखक के भाव को समझना है। ये तो सारी चीज़ें मैं आपको इससे पिछले वाले लेक्चर में भी बता चुका हूँ। तो जब आप भाव और विचार समझ लेंगे गद्यांश के, उसके बाद आप शीर्षक चयन की ओर बढ़ेंगे। अब वो क्या प्रक्रिया है वो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने शीर्षक को आसानी से चुन सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप किसी गद्यांश को पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको फोकस करना चाहिए उसकी पहली पंक्ति पर, यानी कि आपको गद्यांश की पहली ही लाइन पर फोकस करना है, क्योंकि काफ़ी बार ऐसा होता है कि गद्यांश की पहली ही लाइन में कोई ऐसा शब्द दे रखा होता है जो शीर्षक बनने की क्या बोलें कि योग्यता धारण करता है, ठीक है।
तो इसको पहले समझते हैं कि कैसे पहली ही लाइन में कोई ऐसा आपको शब्द मिल सकता है, ऐसा सटीक और सारगर्भित शब्द मिल सकता है जो शीर्षक चयन की योग्यता रखता हो। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाह रहा हूँ। तो मैं एक एग्जाम्पल आपके सामने पढ़ता हूँ, मतलब एक गद्यांश पढ़ता हूँ, और फिर आप देखना कि कैसे इसकी पहली ही पंक्तियों में शीर्षक को दे रखा है या शीर्षक की जो शब्द है वो यहाँ पर दे रखा है। <clears throat> तो मैं आपको एक गद्यांश पढ़ के यहाँ पर बताता हूँ, उसकी कुछ लाइनें ऊपर की। इस दुखमय संसार में सुख की इच्छा और प्रयत्न प्राणियों का लक्षण है। यह लक्षण मनुष्य में सबसे अधिक रूपों में विकसित हुआ है। मनुष्य की सुखेच्छा कितनी प्रबल, कितनी इच्छा, कितनी शक्तिशाली निकली, ना जाने कब वह प्रकृति को काटती छांटती संसार का काया पलट करती हुई चली आ रही है, और यह उसकी सुख की इच्छा अनंत है। तो आपने अभी तक ये जो चार लाइनें पढ़ी, इसमें आपने देखा, आप देखिए इतना तो समझ ही चुके होंगे कि इसमें बात की जा रही है सुख की इच्छा की, सुख की इच्छा, और किसके सुख की इच्छा की बात की जा रही है? मनुष्य की। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको पहले ही लाइन में मिल गई कि इस दुखमय संसार में सुख की इच्छा और प्रयत्न प्राणियों का लक्षण है। यह लक्षण मनुष्य में सबसे अधिक रूपों में विकसित हुआ है, मनुष्य की सुखेच्छा। अब देखो, सुख की इच्छा के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होता है? सुखेच्छा। ठीक है, तो ये तो आपका हो गया इसके लिए एक शब्द। और इस पूरे गद्यांश में जो बात करी जा रही है, आपने पहली ही लाइन से समझ लिया कि मनुष्य की सुख की इच्छा की बात यहाँ पर की जा रही है। तो देखो, अब यहाँ पर मनुष्य के जब सुख की इच्छा की बात की जा रही है तो आपका शीर्षक ये भी हो सकता है कि मनुष्य की सुख की इच्छा। ठीक है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि आप अपने शीर्षक को जितना कम शब्दों शब्दों में रखेंगे, जितना सटीक रखेंगे, उतना ज़्यादा बेहतर होगा। तो मनुष्य की सुख की इच्छा, इसके लिए एक वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होता है? सुखेच्छा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो शीर्षक हो जाएगा वो हो जाएगा मनुष्य की सुखेच्छा। ठीक है, ये आपका शीर्षक हो जाएगा। तो है काफ़ी सिंपल, आपने समझा। पहला स्टेप तो ये हो सकता है कि पहली ही लाइन में आपको ऐसा कोई शब्द मिल जाए जो शीर्षक होने की योग्यता धारण करता हो। तो आपने देखा ऐसा गद्यांश भी आपके सामने आ सकता है। ठीक है, अब देखें हम दूसरे स्टेप को, तो यही जो सेम प्रक्रिया है वो हमें फॉलो करनी है सबसे अंतिम लाइन में। अभी तक तो मैंने आपसे बोला कि सबसे पहली लाइन में ये वाली प्रक्रिया फॉलो करनी है कि कोई ऐसा शब्द शायद आपको पहली ही लाइन में मिल जाए जो ऐसा सटीक और सारगर्भित शब्द हो जो आपका शीर्षक बन सके। अब यही सेम प्रक्रिया आपको अंतिम लाइन में फॉलो करनी है। तो मैं फिर इसके लिए भी एक एग्जाम्पल आपको पढ़ के सुनाता हूँ, तो आप इसको बड़े ही ध्यान से सुनिए। फिल्में हमारे जनजीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। फिल्मों के अनेक छोटे बड़े थिएटर में, टीवी सीरियलों में या अन्य छोटे बड़े साइबर स्टेज पे दिखाई देते हैं। युवा वर्ग इनके आकर्षण में तेजी से घिरकर अपने मार्ग से भटकता जा रहा है। अगर हम कहें कि युवाओं में सिगरेट और शराब का शौक फिल्मी नायक को पर्दे पर देखकर पैदा हुआ है तो यह गलत नहीं होगा। समझिए आप किस चीज़ की बात की जा रही है। और युवाओं की बात ही क्या, बच्चे, महिलाएँ और बुजुर्ग भी इनके शिकार हो रहे हैं। फिल्में, फिल्मों के इन नकारात्मक प्रभाव के प्रति निर्माताओं और समाज दोनों को सचेत रहना होगा। तो आपने इसको पढ़ के एक चीज़ समझी होगी कि इसमें किसकी बात की जा रही है, फिल्मों के नकारात्मक प्रभाव की बात की जा रही है। और ये शब्द देखिए हूबहू अंतिम लाइन में लिखा है। पहले तो उसने फिल्मों के जो नकारात्मक प्रभाव हैं उनको दर्शाया और फिर अंतिम लाइन में लेखक ने लिख दिया कि फिल्मों के इन नकारात्मक प्रभावों के प्रति निर्माताओं और समाज दोनों को सचेत रहना होगा। तो यहाँ पर लेखक ने अंतिम लाइन में लिखा, फिल्मों के नकारात्मक प्रभाव, ठीक है, ये बात लेखक ने स्वयं ही लिख दी। तो ये अब आपका शीर्षक हो गया। ये तो आपने शीर्षक चुन लिया, ये शीर्षक है इसका, ठीक है। अब इसको सटीक और सारगर्भित कैसे बनाना है, तो आप इसको, इसके लिए क्या करेंगे कि देखो, एक तो शीर्षक यही हो सकता है कि फिल्मों के लिए नकारात्मक प्रभाव, और उसके बाद क्या होगा कि आप अगर इसको कम कर सकें, इसको कम कर सकें तो वो और ज़्यादा बेहतर होगा। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, फिल्मों का दुष्प्रभाव, ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये इसके मुकाबले इसकी अपेक्षा ज़्यादा सटीक होगा। तो ये आपने देखा कि कैसे अंतिम लाइन में भी आपको शीर्षक मिल सकता है, ठीक है। तो अब बात करें कि जब ऊपर की लाइन यानी कि प्रथम पंक्ति में और अंतिम पंक्ति में आपको शीर्षक ना मिले तब क्या करना चाहिए। तो तब आपको ये देखना चाहिए कि पूरे गद्यांश में क्या कोई ऐसा शब्द है जो बार-बार रिपीट हो रहा है, यानी कि उसकी बार-बार पुनरावृत्ति हो रही है, आपको ये देखना होगा। ठीक है, तो इसके लिए भी मैं आपके सामने एक गद्यांश पढ़ के बताता हूँ और फिर आप देखेंगे कि कैसे उसमें एक शब्द की पुनरावृत्ति हो रही है और वही शब्द कैसे शीर्षक बन सकता है। ठीक है, तो अब देखो, मैं एक गद्यांश पढ़ता हूँ आपके सामने। शिक्षा व्यक्ति के विकास का ऐसा सजग पहलू है जिसको बचाना हम सबका पुनीत कर्तव्य है। उपनिषदों में भारतीय गुरुकुल परंपरा की महत्वपूर्ण विशेषता को आधुनिक शिक्षा प्रणाली के साथ सूत्रबद्ध करने का प्रयास किया गया है। शिक्षा मानवीय सभ्यता की प्रथम पाठशाला है। इसी पाठशाला में दीक्षित एवं परीक्षित होकर बच्चे अपने खुशहाल एवं चारित्रिक विकास की नींव रखते हैं। प्राचीन शिक्षा और आधुनिक शिक्षा दोनों का उद्देश्य समाज को विवेक और यथार्थ की कसौटी पर कसकर अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कराना है। व्यवहार और सिद्धांत की मानवीय संवेदनाओं पर आधारित शिक्षा किसी भी विकास समाज का मेरुदंड होती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपने एक चीज़ गौर करी कि बार-बार शिक्षा शब्द का प्रयोग हो रहा है। ठीक है, यानी कि गद्यांश के अंतर्गत शिक्षा शब्द की पुनरावृत्ति यानी कि रिपीटेशन बार-बार हो रहा है। अब यहाँ पर देखिए, समझिए, शिक्षा व्यक्ति के विकास का ऐसा सजग पहलू है जिसको बचाना हम सबका पुनीत कर्तव्य है। ठीक है, आधुनिक शिक्षा और तो मैं अब दोबारा तो नहीं पढ़ूंगा, काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पर आप समझेंगे पहला शब्द तो शिक्षा मिल गया। अब अगर आप इस गद्यांश को बहुत अच्छी तरीके से सुना होगा आपने, तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि इसमें शिक्षा के महत्व की बात की जा रही है। ठीक है, किसकी बात की जा रही है? शिक्षा के महत्व की। तो शिक्षा तो आपको वो शब्द है जो बार-बार रिपीटेशन हो रहा है, और भाव क्या है? शिक्षा के, शिक्षा के महत्व की चर्चा की गई। तो आपका शीर्षक क्या हो जाएगा? शिक्षा का महत्व। तो ये आपका एक सटीक शीर्षक हो गया। अगर इसको आप शीर्षक में शिक्षा भी लिख के आते तो ये गलत नहीं होता, लेकिन जो गद्यांश में भाव दिए गए हैं वो कुछ ऐसे हैं कि ये शिक्षा के महत्व को प्रदर्शित करते हैं, इसलिए शिक्षा का महत्व यहाँ पर शिक्षा के अपेक्षा ज़्यादा सटीक होगा। तो ये तो आपने देखा कि कैसे प्रथम पंक्ति और अंतिम पंक्ति से शीर्षक को चयन करते हैं, और अगर दोनों में ना मिले तो फिर कैसे करते हैं, आप उस शब्द को चेक करते हैं जिसकी पुनरावृत्ति गद्यांश के अंतर्गत बार-बार हो रही हो। तो ये तो आपने देखा कि तीन तरीके आपने देखे अभी तक। अब एक ऐसा तरीका है कि आपको पूरे गद्यांश में हो सकता है कोई शब्द ना मिले, आपको अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर एक ऐसा शब्द चयन करना पड़े जो गद्यांश के भाव और विचारों को प्रकट करता हो। ठीक है, तो अब एक ऐसा मैं गद्यांश आपके सामने पढ़ता हूँ जो इसी उदाहरण पर आधारित है। इसमें ऐसा होगा इस गद्यांश में कि आपको कोई सटीक शब्द गद्यांश के अंतर्गत आपको नहीं देखने को मिलेगा। आपको स्वयं से इस गद्यांश के भाव विचारों को ध्यान में रखते हुए एक ऐसा शब्द चूज करना होगा या चुनना होगा जो इस गद्यांश का शीर्षक बन सके। तो मैं गद्यांश पढ़ता हूँ। एक कहावत है, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना। कई बार हमारे आसपास कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपनी ही प्रशंसा करने में व्यस्त रहते हैं। जहाँ पहुँचे बस शुरू हो गए, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने इतना पैसा कमाया, मैंने इतना परिवार मित्रों को दिया। एक ऐसा समय आता है जब उनको इन बातों की लत लग जाती है। तब उनके आसपास के मनुष्य उनसे कतराने लगते हैं, उनकी उपेक्षा करने लगते हैं और धीरे-धीरे ऐसा व्यक्ति सामाजिक जीवन के नेपथ्य में चला जाता है। इसलिए अनेक महापुरुषों ने इसे एक अच्छा गुण नहीं माना है। सभी शास्त्रों ने ऐसे व्यक्ति की निंदा करते हुए संकीर्ण मानसिकता का बताया है। जो व्यक्ति इसका शिकार हो जाता है वह कभी बाह्य जगत को नहीं समझ पाता और ना ही स्वीकार कर पाता है। तो यहाँ पर आपने देखा कि अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, और इस गद्यांश में ऐसे लोगों की बात की गई है कि जो अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, तो आपने कहावत सुनी होगी, इसका मतलब होता है कि जो 24 घंटे अपनी बड़ाई करता रहता है। जहाँ भी गया मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने इतने पैसे कमाए, मैंने इतने उसको दिए, भले ही उसने किया ना हो कुछ, लेकिन वो ऐसी बातें करने का आदी हो जाता है। और फिर क्या होता है कि ऐसे व्यक्ति से लोग कटने लगते हैं। ठीक है, वो उनके साथ रहना पसंद नहीं करते क्योंकि सबको पता है कि ये फेंक रहा है। अगर हम लोग सामान्य भाषा में समझें तो ऐसे व्यक्ति सिर्फ फेंकने वाले होते हैं, वास्तविक जीवन में उन्होंने कुछ नहीं किया होता है। तो ये गद्यांश ऐसे ही लोगों के ऊपर है। अब आपको चूज़ करना है कि इसका शीर्षक क्या होगा, क्योंकि इस गद्यांश के अंतर्गत तो कोई ऐसा शब्द नहीं दिया गया है जो इस गद्यांश का शीर्षक बन सके। तो अब आपको मैंने बताया था अपठित गद्यांश के प्रथम लेक्चर में कि जब मैंने आपको बता रहा था कि आप अपने उत्तर को सटीक और सारगर्भित बनाने के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो जो अपनी तारीफ खुद करता रहता है उसके लिए एक शब्द क्या होता है, जो अपनी तारीफ खुद करता रहता है, यानी कि अपनी तारीफ को करने वाला क्या होता है, जो अपनी तारीफ खुद करता है, आत्मश्लाघा। ठीक है, क्या होता है, आत्मश्लाघा, घा होगा यहाँ पर, आत्मश्लाघा। ठीक है, जो अपनी तारीफ स्वयं करता रहता है उसके लिए एक शब्द प्रयोग होता है आत्मश्लाघा। और यहाँ पर किसकी बात की गई है, ऐसे लोगों के, मतलब ऐसे लोगों के मतलब बुराई करी गई है ऐसे लोगों की। ठीक है, और यहाँ पर बताया गया कि ये जो चीज़ है ये बहुत बुरी चीज़ है समाज के लिए। तो यहाँ पर एक शब्द बुरी चीज़ के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा, जैसे बुरे गुण, यानी कि इसको बुरा गुण माना है लेखक ने आत्मश्लाघा को। ठीक है, तो बुरा गुण मतलब दुर्गुण। ठीक है, बुरा गुण मतलब क्या होता है, दुर्गुण। तो अब देखो यहाँ पर, अब इन दोनों को कनेक्ट कर दो, आत्मश्लाघा का दुर्गुण। तो ये आपको देखो किस तरीके से आपने शीर्षक को चयन किया। ऐसा कोई भी शब्द आपके गद्यांश में नहीं दे रखा है, लेकिन फिर भी आपने वाक्यांश के लिए एक शब्द की मदद से अपना शीर्षक ऐसा चुना जो सटीक भी है, सारगर्भित भी है और आपके गद्यांश से प्रासंगिक भी है। तो आत्मश्लाघा का दुर्गुण इस गद्यांश का शीर्षक हो जाएगा। तो ये जो प्रोसेस है, जो मैंने अभी स्टेप बताया, ये सबसे कठिन प्रोसेस है। और जो वो दो बार मतलब तीन प्रोसेस मैंने जो आपको बताया कि पहली पंक्ति को देखना है, अंतिम को देखना है, या फिर जिस शब्द की पुनरावृत्ति हो रही हो उसको देखना है, तो वो तो थोड़े सिंपल थे, लेकिन ये थोड़ा कठिन था। तो इसमें आपको वाक्यांश के लिए एक शब्दों को बहुत ही विशेष रूप से पढ़ना है। और ठीक है, प्री में तो आप सिर्फ टिक लगा के आएंगे, लेकिन जो वास्तविक प्रयोग है वो आपका हिंदी एवं आलेखन के इस प्रश्न पत्र में खूब होगा। और जब आप निबंध लेखन करेंगे तब आप अपने निबंध को प्रभावशाली बनाने के लिए भी वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग करेंगे। तो इस तरीके से ये शीर्षक चयन करने की कुछ प्रक्रिया थी। ठीक है, आपको समझ में आ गई होगी मेरे हिसाब से। अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं और मैं अगली वीडियो में आपके कमेंट पढ़ के आपका जो डाउट होगा उसको क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, तो चलिए फिर अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि कैसे सारांश को लिखते हैं और सारांश होता क्या है। ठीक है, तो ये तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।